आराध्य अरिहंत प्रभु के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। शासनपति श्रमण bhagwan mahaveer स्वामी के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। जिन शासन देव जिन शासन माता को नमन। atmagyani सदगुरुदेव युगप्रधान आचार्य भगवान के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। आत्मप्रिय शमित मुनि जी, शाश्वत मुनि जी, आत्मार्थी साधक साधिकाओं, तत्वार्थ सूत्र महाशास्त्र के बंध तत्व का वर्णन चल रहा है। अष्टम अध्याय के बंध तत्व में चौदह सूत्रों में हमने आठ कर्मों की प्रकृतियों के बारे में जाना। कौन कौन सी प्रकृतियां हैं, कितने भेद प्रभेद हैं, कैसे इनका बंध होता है। अब बंध के बाद दूसरा बंध के चार भेद है। प्रकृति बंध की विस्तार से जाना। अब दूसरा भेद है स्थिति बंध। जो कर्म हमारे जीव के साथ जुड़ गया, बंध गया, अब वो कितने समय तक रहा रहेगा, कितने समय तक रह सकता है, उसकी उत्कृष्ट स्थिति क्या है, जघन्य स्थिति क्या है। स्थिति का मतलब वो कर्म हमारे जीव के साथ कब तक, कितने समय तक रहने वाला है, और जब उसका काल पक जाएगा तो वो कैसे हमारे जीव को छोड़ करके चला जाता है, उसकी उत्कृष्ट और जघन्य स्थिति यहाँ पर वर्णन दी गई है। उत्कृष्ट स्थिति बंद पंद्रह भेद पंद्रहवें सूत्र में बताया, आदि तस्ति श्रीणामंत्रायस्य च त्रिंशत सागरोपमा कोटि कोट्यः परास्थिति। पहली तीन कर्म प्रकृतियों के अर्थात ज्ञानावरण, दर्शनावरण और वेदनीय की तथा अंतराय की उत्कृष्ट स्थिति तीस कोटा कोटि सागरोपम की है। यानी इन ज्ञानावरण, दर्शनावरण, वेदनी और अंतराय चार जो कर्म हैं, इन चारों कर्मों की उत्कृष्ट स्थिति समान होने से एक साथ दे दी। तीस करोड़ा करोड़ी सागरोपम तक ज़्यादा से ज़्यादा अगर ये कर्म बंधेगा तो हमारे को तीस करोड़ा करोड़ी सागरोपम तक ये संसार में जीव को मुक्त होने नहीं देता। जब तक ये कर्म खिरता नहीं है, जीव इस कर्म को क्षय कर सकता है होश में आकर के, लेकिन ये ज़्यादा से ज़्यादा इतने काल तक हमारे साथ रहेगा, फिर अपने आप वो क्षय होना शुरू हो जाता, क्षय हो जाता है। स्थिति बंध के भी दो प्रकार, एक उत्कृष्ट स्थिति का बंध, दूसरा है जघन्य स्थिति का बंध। स्थिति का अर्थ है, अभिप्राय है बंधा हुआ कर्म कितने समय तक जीव के साथ संबंध रहेगा, तथा स्थिति पूर्ण होते ही कर्म स्वयं ही आत्मा से अलग हो जाएगा, आपको उसमें कुछ करना नहीं पड़ता। इसलिए कहा अकाम निर्जरा चौबीसों घंटे चल रही है। जो जो कर्म पक गए हैं वो प्रतिपल प्रतिक्षण उदय में आ रहे हैं।
लेकिन गलती क्या होती है, जब कर्म उदय में आता है तब जीव बेहोशी में रहने से उस कर्म को स्वीकार नहीं करता है, उसके निमित्त को दोष देता है, उसको लेकर के आर्तरोध्यान करता है, उसको लेकर के किंतु परंतु करता है, उसको लेकर अच्छा बुरा करता है, ये मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, उसने किया, ऐसा किया, वो किया, अपने कर्म को नहीं देखता, अपनी क्रिया को नहीं देखता कि मैंने क्या किया भूतकाल में, उसका फल ये आया है, उसको स्वीकार न करके वो कर्म तो खिरा, फल दिया, लेकिन साथ में जो हमने प्रतिक्रिया की, विभाव में गए, बेहोशी में गए, आत्मोद्यान किया, उससे नया एक बीज पड़ गया। जैसे मैं कई बार दृष्टांत देता हूँ, वट वृक्ष का बीज कितना छोटा है, कितने बीज उसको लगते हैं। अब वो हर बीज को अगर जमीन मिल जाए तो कितने वट वृक्ष खड़े हो जाएंगे एक के बाद एक। ऐसे हम क्यों चक्र काट रहे हैं? अनादिकाल से जो कर्म हमारे उदय में आते हैं, फिर हम विभाव में जाते हैं, बेहोशी में जाते हैं, आत्मा में रहते नहीं हैं, मन वचन काया के स्तर पे आकर के उस कर्म को लेकर के जो भी कर्म उदय में आएगा, या तो औदारिक पे आएगा या वैक्रिय पे आएगा, और उस समय कोई न कोई निमित्त बनता है। हम क्या करते हैं, अज्ञान दशा में उस शरीर से मोह करके, राग करके, उस शरीर की सुरक्षा के लिए फिर आर्तरोध्यान कर लेते हैं, और जो निमित्त बनता है उसको दोषी बना करके उसको सुधारने में लग जाते हैं। अपने मूल में जो गलती है उसको सुधारते नहीं है। मूल में गलती क्या है? अपना विभाव। जो कर्म किया वो तो आएगा, उसको कोई रोक नहीं सकता। जो कर्म आपने बीज डाला है वो फल आया है, अगर आप उसको पॉजिटिव रूप से स्वीकार कर लो, ज्ञानी बन करके कि ये मेरा ही भूतकाल का किया हुआ कर्म आया है और मैं वर्तमान में इस कर्म के निमित्त से विभाव में नहीं जाऊंगा, चाहे कितना भी भारी कर्म आए, सामान्य कर्म आए, और मैं स्वभाव में रहूंगा और निमित्त को निर्दोष मानूंगा, तो वो हमारा बंद करके आया हुआ कर्म क्या हो जाएगा? क्षय हो जाएगा, नया बंधन पड़ेगा नहीं। और उस समय में जब स्वभाव में रहते हैं तो हमारे अंदर में जो गुण है वो प्रकटेगा। कर्म के हटने से नीचे क्या है? अनंत सुख आदि अष्टगुणों की संपदा अभी भी है, ऐसा नहीं कि नहीं है, अभी है, लेकिन आवरण बीच में आया हो। जैसे ये कर्म का आवरण अपने आप काल पकने से गिरा, जैसे आम के ऊपर से आम एक समय के बाद गिरेगा ना, कितने समय तक लगा रहेगा? आप उतारो या ना उतारो, आपको आप लगेगा आप बहुत अहिंसक है, आपने हमने एक भी आम का तोड़ना नहीं है, अच्छी बात है ना तोड़ो, लेकिन काल पकने के ऊपर जितने आम है सारे गिरेंगे पक पक करके, कोई हवा से गिर जाएंगे, वैसे ही कच्चे गिर जाएंगे, कोई छोटे बच्चे के रूप में गिर जाएंगे, कोई समय आने के ऊपर पूरा पक करके गिरेंगे ही। ऐसे जैसे वो फल पेड़ से गिरता है, आप उसको खाओ या ना खाओ, नीचे सड़े या कुछ हो, लेकिन पेड़ तो अपनी तरफ से क्या करेगा, समय आने पे उसको। ऐसे ही हमारे ऊपर जो हमने भूतकाल में कर्म बांधे हैं, जिसकी स्थिति पक जाएगी, वो स्थिति पकने के ऊपर समय आने पर कर्म अपने इस जीव को छोड़ देगा। अब कर्म ने तो छोड़ दिया है ना, जीव से वो कर्म तो अलग हो गया, लेकिन अलग होगा तो किस पे आएगा? कार्बन शरीर से निकला तो आएगा किस पे?
औदारिक पे आएगा। जिसके पास औदारिक है औदारिक, जिसके पास वेक्री है वेक्री, नारकी के लिए वेक्री है, देवता के लिए वेक्री है, मनुष्य के लिए और तिर्यंच के लिए औदारिक है। जब उस शरीर पे आता है, अब हमारे चौबीसों घंटे कर्म आ रहे कि नहीं आ रहे? क्या हम उस हर कर्म को स्वीकार कर रहे हैं? स्वीकार कर रहे हैं और स्वभाव में रह रहे हैं तो निचड़ा कर रहे हैं, और स्वभाव में नहीं रहते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं और विभाव में जाकर के हाय तौबा करते हैं, आत्मोद्यान करते हैं, पर चिंतन करते हैं, पुद्गल का चिंतन करते हैं और उसको लेकर के जितना विभाव में जा रहे हैं उतने नए बीज पड़ रहे हैं। और जैसी स्थिति है आपके कषाय की, उस हिसाब से फिर लंबी स्थिति बनेगी। किसकी कितनी बनेगी वो उसकी कषाय के ऊपर है, वो उसका भी आएगा, कितनी तीव्रता है, कितनी मंदता है। लड्डू का दृष्टांत दिया था ना शुरू में, एक लड्डू वो दृष्टांत दे करके शास्त्रकार ने बताया कि सौंठ का लड्डू कितने दिन रहेगा, गोंद का लड्डू कितने दिन रहेगा, बूंदी का लड्डू कितने दिन रहेगा, है ना। कोई लड्डू चार दिन में ख़राब हो जाए, कोई लड्डू चालीस दिन तक भी रह सकता है, कोई लड्डू दो महीने भी रह सकता है, कोई लड्डू तीसरे दिन ही विकृत हो सकता है। तो वो जो चाशनी है उसके ऊपर निर्णय करता है, उसका जो प्रकृति है उसके ऊपर निर्णय करता है। ऐसे ही हमारी कर्म की बांधते समय हमारी तीव्रता है या मंदता है, हमारा कषाय कैसा है, उसके आधार पर क्या होगा, वो कर्म हमारे साथ लगेगा। और समय समय पर वो कर्म अनादि की यात्रा में बंधे हुए समय समय पर वो जिसका जिसका काल पकड़ा है, इसलिए भगवान ने कहा प्रति पल प्रति समय आठों कर्म उदय में आ रहे हैं और सात कर्म नए बन रहे हैं। सात क्यों कहा? बोल शिवांश, सात कर्म क्यों कहा बंधन के लिए? आठों कर्म बंधन क्यों नहीं हो रहे? हाँ, आयुष्य जीवन में एक ही बार बनता है, इसलिए आयुष्य एक ही बार बनेगा, बाकी सात कर्म हर समय बन रहे हैं। क्योंकि जब जब हम विवाह में जाते हैं तब इन सात में से कोई न कोई कर्म प्रकृति में आते हैं और वो बनते रहते हैं। अगर आप विवाह में नहीं रहो, स्वभाव में नहीं रहो तो आपके हाथ में है, स्वभाव में रहो तो पुराना तो खिरेगा, उसको आप रोक नहीं सकते। आप स्वभाव में रहो और औदारिक को पराया मानो, क्या बताया, पिंड को पराया मानो, और पराये पे कैसा भी अत्याचार हो, कैसा भी कर्म आए, आपको उतनी तकलीफ होती है जितनी अपने के ऊपर होती है। पराये को खाली आप उपदेश देते हो, क्या करते हो? आपके घर के पड़ोस में चोरी हो जाए और आपके घर में चोरी हो जाए, दोनों में क्या अंतर? पड़ोसी को जाके उपदेश देते हो, ताला लगाना रखना चाहिए था, ऐसा करना चाहिए था, कहीं सुरक्षित रखना चाहिए था, आप क्या करते हो, ध्यान नहीं रखते हो। और खुद का हो जाए तो कोई आपको बोलने वाला भी नहीं है, किसी ने आपको डांटा नहीं, कुछ नहीं किया, लेकिन आप चौबीसों घंटे अंदर ही अंदर में क्या हो रहे हो, पीड़ित हो रहे हो कि आज मेरा क्या हो गया, नुकसान हो गया, आज मेरे घर में चोरी हो गई, आज मेरा ये हो गया। अब वहाँ कोई निमित्त नहीं है, आप बड़े हो, आपको कोई बोलने वाला नहीं है, फिर भी जो पीड़ा क्यों हो रही है, जबकि पड़ोस के वाले में पीड़ा हो रही थी क्या? ये इतना अंतर है। जब उस शरीर को अपना मान लोगे तो बंधन होगा, शरीर को पराया मान लोगे तो उपदेश दोगे, देख तेने गलतियां की अब भोग, मैं जीव तेरे साथ में नहीं रहूंगा, तेने गलतियां की तू, तू, तू तो यहाँ छूट जाएगा, मैं तेरे कर्म साथ लेके क्यों जाऊं? भाई औदारिक साथ जाएगा क्या?
जाएगा कौन? कार्मण शरीर जाएगा। अब मैंने जैसे विभाव किया और मैंने वहां पे प्रतिक्रियाएं की, कर्म बंधन नए बांधे, तो वो कर्म मेरे साथ चलेंगे। औदारिक तो यहीं छूट जाएगा, निमित्त तो सब यहीं छूट जाएंगे, जिसके लिए मैं विभाव में गया वो भी यहीं छूट जाएगा। वो परिस्थितियां सारी बदल जाएगी। आज जिन परिस्थितियों के लिए आपने विभाव में गए, आप आज के पहले भूतकाल में, क्या वो परिस्थिति आज वैसी है? सब बदल गई, निमित्त भी चले गए, लेकिन वो कर्म आज भी आपके साथ क्या कर रहे हैं? विभाव के कारण कार्मण शरीर में पड़ा है। जब काल पकेगा वो निकल करके आएगा, और उस समय में हम क्या करेंगे, जो निमित्त बनेगा उससे उलझ जाएंगे। ये हमारा अज्ञान है। इस अज्ञान को दूर करने के लिए ज्ञान सिखाया जाता है, समझे? कल बात चली थी हमारी, तत्व ज्ञान क्यों लेना, कि तत्व ज्ञान से हमारा अज्ञान दूर होगा, और अज्ञान दूर हुआ तो हमको क्या करना है, कोई ऐसा भी निमित्त मिले निर्दोष मानना है, और अपने को विभाव में नहीं जाना है, अपने को स्वभाव में रहेंगे। चौबीसों घंटे कर्म काटे। साधु को चौबीस घंटे की सामायिक क्यों दी? कि चौबीस घंटे कर्म निकल रहे हैं और चौबीस घंटे तुम स्वभाव में रहो तो तुम्हारे सारे निर्जरा हो जाएंगे, और तुम चौबीस घंटे विभाव में रहोगे, भले कपड़े ये पहन लो और मन में आत्मध्यान करो, क्रिया प्रतिक्रिया करो, उलझे उलझे रहो और पुद्गल के ही संसार में लगे रहो, तो कपड़े पहनने से किसी की निर्जरा हुई नहीं ना होनी नहीं। कपड़े पहनने वाले तो क्या भगवान ने कहा, आ, क्या कहते हैं, मेरू पर्वत जितने तुमने ओगे पाते के ढेर लगा दिए, फिर भी तुम्हारी मुक्ति क्यों नहीं हुई? अनंत की यात्रा में इतनी पार संयम लिया, कारण भाव संयम नहीं लिया, द्रव्य संयम तो ले लिया। भाव संयम क्या है? स्वभाव में रहना, जड़ और जीव का भेद करके जीव स्वभाव में रहे तो भाव संयम से कर्म चौबीसों घंटे कटते हैं, और चौबीसों घंटे बनने वाले बंधन पर रोक लगा देते हैं। किससे? स्वभाव से। अब क्रिया आप चौबीस घंटे नहीं करते, क्रिया चौबीस घंटे कर ही नहीं सकते। क्रिया, हर क्रिया की एक लिमिट है। तभी भगवान ने अरिहंत वाणी में बार बार आया कि धर्म को कर्म समय की सीमा में मत बांधो। आता है ना, आता है? धर्म को समय की सीमा में मत बांधो। हमने धर्म को क्या बांध रखा है? सामायिक के बांध रखा है, ध्यान की क्रिया में बांध के रखा है, उपवास में बांध के रखा है, एकासने में बांध के रखा है। जो जो धर्म की क्रिया करे तब तो हम धार्मिक, बाकी हम खुले हैं, जो मर्जी करें। धर्म कभी भी खुला नहीं है, धर्म 24 घंटे हो सकता है। आश्रव के लिए मर्यादा में बांधना आश्रव को। आप ग्रस्त हो तो आपको वहां पे मर्यादा में आश्रव थोड़े से खुले रखे, सारे नहीं खुले रखे। बारह व्रत में क्या गया, बारह व्रत में क्या दिया आपको? बारह व्रत में कुछ मर्यादाएं खुली रखी, बाकी सब त्याग करा दिए। कुछ मर्यादाओं में छूट दी जहां पे आपको ग्रस्त के नाते जहां जरूरत है, जैसे त्रस और स्थावर, तो स्थावर का आप विवेक नहीं रख पाते तो कम से कम त्रस संकल्प पूर्वक मारने की बुद्धि से नहीं मारेंगे, स्थावर में विवेक रखेंगे जितना हो सके, है ना। ऐसे ही सत्य के बारे में, ऐसे पांचों अनुव्रतों में आंशिक छूट दी, जितनी छूट दी उसी आश्रव के ऊपर हमको काम करना है, बाकी तो हमने त्याग कर दिया।
और पंच महाव्रत में कोई छूट नहीं दी। चौबीसों घंटे आपको स्वभाव में रहना है और कोई ऐसा निमित्त नहीं कि जहाँ आपका एक घंटे के लिए मेरे को छुट्टी है। जैसे आप दिवाली की छुट्टियाँ मना रहे हो, साधु को छुट्टी है क्या? चौबीस घंटे में एक घंटे के लिए मैं एक व्रत छोड़ देता हूँ, चलेगा क्या? चौबीस घंटे में एक घंटे के लिए मैं ahimsa व्रत की छुट्टी लेता हूँ, एक घंटे के लिए ब्रह्मचर्य व्रत की छुट्टी लेता हूँ, चलता है क्या? कोई छुट्टी नहीं है यहाँ पे। मैं कल रमेश भाई से ये बात कर रहा था, मैं कहा तुम्हारे तो छुट्टी है, हमारे यहाँ तो कोई छुट्टी नहीं है। चौबीसों घंटे एक ही काम है, चौबीसों घंटे एक ही काम है। यहाँ छुट्टी लेने वाले का दिन नहीं है, छुट्टी तुम्हारे गृहस्थियों में है। ये आज संडे की छुट्टी है, आज सैटरडे की छुट्टी है। साधु को कोई छुट्टी नहीं है। साधु को चौबीस घंटे, ये नहीं कि हम विहार कर रहे हैं कि प्रवचन कर रहे हैं कि चौमासे है तो काम है, हमारे पास कोई काम है ही नहीं है। एक काम है आत्मात्मो बीजो नहीं कोई, आत्मा के सिवाय कोई काम नहीं है। ये तो बाई प्रोडक्ट, बीच में कोई आता है तो धर्म ध्यान हमारे, हमारे स्वाध्याय में वो भी सुन लेता है। हमारे को जरूर नहीं कि इतने लोग आएंगे तो हम स्वाध्याय करेंगे, हम तो अपना स्वाध्याय करेंगे। स्वाध्याय के बीच में कोई आ रहा है तो उसके निमित्त से हमारा और थोड़ा गहराई से परावर्तन हो जाता है। गहराई से आप चार प्रश्न पूछते हैं तो और हम उसमें अवलोकन करते हैं, अपने खुद का अवलोकन कर पाते हैं कि हम कहाँ खड़े हैं, कहाँ चीज़ है, अंदर से उस समय प्रकट होती है। हम्म। आयुष कर्म का बंधन एक ही बार होता है, लेकिन बंधन की जो नरक नहीं टूटा, लेकिन उसके संक्रमण हुए। आयुष कर्म का जो गति की अपेक्षा से जो है वो उसी गति में है ना, उसने संक्रमण किया। आता ना उच्च गोत्र नीच गोत्र में आप इतनी वंदा करो तो आपको इतनी कर्म के गोत्र कर्म के कर्म टूटेंगे, नीच गोत्र के टूटेंगे और इतने उच्च गोत्र के बंधेंगे। उसने कैसे किया? वंदना ही करी ना। वंदना से उसने नीच गोत्र के कर्म तोड़ दिए और उच्च गोत्र के बांध लिए। ऐसे उसके भावों में वो कर, आयुष कर्म को संक्रमित कर सकता है, है ना, लेकिन वो नरक की गति नहीं छोड़ सका। भगवान ने इतने उपाय बताए फिर भी वो कर नहीं सका। भगवान ने उपाय क्यों बताया? उसके चित्त को समाधान के लिए। कर भाई, तेरे को लगता है ना मैं कर सकता हूँ तो करके देख, करता बन के तो करके देख, नहीं कर सका, है ना। तो जो निकाचित बन गया उसको बदल नहीं सकते हैं, लेकिन बाकी में संक्रमण होता रहता है। लेकिन बंधन एक ही बार होगा, उसको घटाया जा सकता है। जैसे आयुष कर्म आपकी आ, दो प्रकार की मृत्यु है ना आयुष कर्म का, सोपक्रम और निरुपक्रम। जो निरुपक्रम है वो तो टूटेगी नहीं, लेकिन जो सोपक्रम है वो सौ साल की उम्र तीस साल के एक्सीडेंट में भी जा सकती है। तो उसके लिए दृष्टांत देते शास्त्रकार, जैसे एक रस्सी को लंबी लगा करके आप वहाँ से अग्नि लगाते लगाते आओ यहाँ तक, और पूरी रस्सी को गोल करके एक साथ जला दो, पूरी रस्सी को एक साथ जला दो तो क्या होगा, इतनी लंबी रस्सी में इतना जो टाइम लगना था वो एक ही पाँच मिनट में जल गई। ऐसे उस आयुष को इतना लंबा समय भोगना था, उस एक्सीडेंटल घटना में उस बंदूक की गोली की तरह वो आया और वो कर्म वहाँ का वहीं आयुष कर्म पूरा का पूरा उसने भोग लिया उतनी देर में और आगे निकल गया। इस तरह से।
चलिए इसमें स्थिति देखते हैं। सप्ते, ये पांच, चार कर्म की देख ली, तीस कोड़ा कोड़ी सागर उत्कृष्ट। सप्तर तीर मोहनीयस्य, मोहनी कर्म की उत्कृष्ट स्थिति सत्तर कोटा कोटि सागरोपम की है। मोहनी कर्म की उत्कृष्ट स्थिति सत्तर कोड़ा कोटि सागर प्रमाण है। वह उत्कृष्ट स्थिति भी संगी पंचेंद्रिय पर्याप्तक मिथ्या दृष्टि जीव के ही होती है। संगी पंचेंद्रिय पर्याप्तक मिथ्या दृष्टि जीव की होती है और सबसे उत्कृष्ट स्थिति सत्तर करोड़ा कोटि सागरोपम की मोहनी कर्म की, इसलिए इसको सब कर्मों का राजा कहते हैं। बाकी सबकी तीस तीस करोड़ कोटि है, ये उससे डबल से भी ज़्यादा, तीस दूनी साठ दस सत्तर करोड़। नाम गोत्र और विशति, नाम और गोत्र की उत्कृष्ट स्थिति बीस कोड़ा कोटि सागरोपम की है। नाम कर्म जो कल हमने बात की थी चित्र का, गोत्र कर्म जो उच्च गोत्र और नीच गोत्र। नाम कर्म और गोत्र की उत्कृष्ट स्थिति बीस कोड़ा कोटि सागर प्रमाण की होती है। उत्कृष्ट स्थिति भी संगी पंचेंद्रिय पर्याप्तक मिथ्या दृष्टि जीव की ही होती है। त्रयस्त्रिशत सागरोपमाण्यायुष्कस्य आयुष कर्म की उत्कृष्ट स्थिति तैतीस सागरोपम की है। त्रयस्त्रिशत सागरोपम माण्यायुष्कस्य आयुष आ में इधर आ गया तो आयुष कर्म की उत्कृष्ट स्थिति तैतीस सागरोपम है, नरक और देवता की अपेक्षा से, अनुत्तर विमान की अपेक्षा से। आयुष कर्म की उत्कृष्ट स्थिति तैतीस सागर प्रमाण यह उत्कृष्ट स्थिति संगी पंचेंद्रिय पर्याप्तक के ही होती है। ध्यान देने योग्य सूत्र पंद्रह से अठारह अष्ट कर्मों की जो उत्कृष्ट स्थिति कही गई है वह मूल कर्मों की ही है। आठ मूल कर्मों के उत्तर भेद एक सौ अड़तालीस है। इनमें से प्रत्येक मूल कर्म के किसी एकाध भेद में ही उत्कृष्ट स्थिति की संभावना बनती है। सभी भेदों में उत्कृष्ट स्थिति संभव नहीं होती। जैसे मोहनी के उत्तर भेदों में से मिथ्यात्व मोहनी कर्म में ही उत्कृष्ट स्थिति सत्तर करोड़ सागरम की हो सकती है। चारित्र मोहनी कर्म में तो अधिक से अधिक चालीस कोड़ा कोड़ी सागरपम प्रमाण की ही होती है। अब ये तो होती सभी आठ कर्मों की उत्कृष्ट स्थिति बता दी। अब है जघन्य स्थिति। अपरा द्वादश मुहूर्ता वेदनीयस्य, वेदनीय की जघन्य स्थिति बारह मुहूर्त की है। जो वेदनीय कर्म है उसकी जघन्य स्थिति जो बंद है, कम से कम बंधन होगा तो बारह मुहूर्त का होगा। किस अपेक्षा से? वेदनीय कर्म की जघन्य स्थिति बारह मुहूर्त, यह स्थिति सूक्ष्म संप्राय नाम के दसवें गुणस्थान में ही बनती है। यानी वेदनीय कर्म का जघन्य स्थिति बंध दसवें सूक्ष्म संप्राय गुणस्थान में होता है। नाम गोत्रयोरष्टो, नाम और गोत्र की जघन्य स्थिति आठ मुहूर्त है। नाम और गोत्र की जघन्य स्थिति आठ मुहूर्त है, यह भी दसवें सूक्ष्म संप्राय गुणस्थान में ही बंधती है। शेषाणाम अंतर्मुहूर्तम, शेष पांच अर्थात ज्ञानावरण, दर्शनावरण, अंतराय, मोहनी और आयुष की जघन्य स्थिति अंतर्मुहूर्त प्रमाण है। अंतर्मुहूर्त किसे कहते हैं? इन पांच कर्मों की जघन्य स्थिति अंतर्मुहूर्त। अंतर्मुहूर्त के विषय में कहा गया है एक समय अधिक एक आवली।
एक समय से अधिक एक आवली प्रमाण से लेकर अंतर्मुहूर्त शुरू होता है और दो घड़ी के में एक समय कम रहने तक अंतर्मुहूर्त माना जाता है। यानी 48 मिनट में एक समय भी कम होगा तो उसको तो कहेंगे अंतर्मुहूर्त। जैसे अभी वर्तमान काल में हम मुहूर्त क्रॉस नहीं कर सकते हैं, लेकिन एक समय कम तक शुक्ल ध्यान का प्रयोग कर सकते हैं अंतर्मुहूर्त तक। और अंतर्मुहूर्त की शुरुआत कहाँ से होती है? तो एक समय अधिक आवली का प्रमाण काल से अंतर्मुहूर्त शुरू होता है और ज़्यादा से ज़्यादा अंतर्मुहूर्त का होगा तो एक समय कम एक मुहूर्त। मुहूर्त के भीतर के समय का नाम अंतर्मुहूर्त है। मुहूर्त 48 मिनट का होता है और अंतर्मुहूर्त में 48 मिनट से कुछ कम समय क्षण होते हैं। ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मौनी, आयु और अंतराय कर्म की जघन्य स्थिति अंतर्मुहूर्त है। इन पांच कर्मों की, इनमें से मौनी कर्म की जघन्य स्थिति नौवे अनिवृत्ति बादल संप्राय गुणस्थान में ही बनती है। आयुष कर्म की जघन्य स्थिति संख्यात वर्ष की आयु वाले कर्म भूमियों के मनुष्य और तिर्यंचों की बनती है। शेष तीन कर्मों में ज्ञानावरण, दर्शनावरण, अंतराय कर्मों की जघन्य स्थिति दसवें सूक्ष्म संप्राय गुणस्थान में बनती है। अबाधा काल किसे कहते हैं? ये शब्द आएगा, अबाधा काल, जितने काल तक कर्म फल नहीं देता। जैसे अभी आपने बीज डाला, आम खड़ा हुआ, फल लग, लगने से पहले मोर आने तक का जो समय है वो कौन सा समय है? अबाधा काल। उसके बाद फल लगेगा, फिर फल पकेगा और फिर खरना शुरू होगा, है ना। तो जो अबाधा काल तक तो एक भी कर्म शुरू होता ही नहीं। अबाधा काल पूरा होने के बाद फिर छोटे-छोटे बीज बनेंगे, आम गिरेंगे, कोई गिरना शुरू हो जाएगा, कोई टुकड़ा हो जाएगा, है ना, कोई बीज में रहेगा, कोई पूरा बनेगा। कितने बहुत साल पहले मुंबई में हम बिहार करते आ रहे थे, एक बार भाईंदर से पहले एक स्थान पे ठहरे, तो वहाँ नीचे बगीचे में ठहरे हुए थे, तो आम के पेड़ के नीचे हम बैठ के ध्यान कर रहे थे, तो ज-, सहज में ऊपर ध्यान गया, मोड़ लगे हुए थे, छोटे-छोटे लग रहे थे आम के बीज, कितने सारे मोड़ गिर रहे थे, कितने सारे बीज गिर रहे थे, है ना, वो छोटे-छोटे आम के पीस हुए। मैंने कहा इतने आम लगे हैं, इसमें से कोई कोई विरले होंगे जो पूरा पक करके फल दे पाएगा, बाकी कितने बीज में एक्सीडेंटल जाएंगे, कितने तो फूल के साथ ही गिर जाएंगे, कितने छोटे-छोटे गिर जाएंगे, कितने थोड़े बड़े होंगे, फिर आंधी तूफान आ जाएगा तो गिर जाएंगे, फिर कोई आएगा तो बीच में कच्चे ही तोड़ के ले जाएगा। कोई कोई विरला उसमें से पक करके पूरा तैयार होकर के नीचे उतर पाएगा। बीच में तो कितने कितने झंझावात एक आम का बीज पेड़ पु-, पे फल पक करके बाहर आने में, ऐसे हर जीव को कितने झंझावातों से गुजरना पड़ता है। जिसका जैसा कर्म है उसके अनुसार उसको वैसे संयोग बनते और वैसा। तो वेदनीय अपरा द्वादश जघन्य स्थिति चल रही थी। अबाधा काल जितने काल तक कर्म फल नहीं देता। आवली असंख्यात समय को एक आवली कहते हैं।
असंख्यात समय को एक आवली कहते हैं, उससे कुछ समय ज़्यादा होता है तब अंतर्मुहूर्त शुरू होता है। एक श्वास में संख्यात हजार कोड़ा कोड़ी आवलियाँ होती है। एक श्वास में संख्यात हजार कोड़ा कोड़ी आवलियाँ होती हैं। आवलियों का ये मापदंड बताया। निम्न तालिका में आठ कर्मों की स्थिति जघन्य न्यूनतम स्थिति गई है। ज्ञानावरण की स्थिति का उत्कृष्ट स्थिति तीस करोड़ करोड़ जघन्य अंतर्मुहूर्त, इसका अबाधा काल है तीन हजार वर्ष। दर्शनावरण का तीस कोड़ा कोड़ी सागरम अंतर्मुहूर्त जघन्य और अबाधा काल है उत्कृष्ट अबाधा काल है तीन हजार वर्ष। ऐसे अंतराय कर्म का तीस कोड़ा कोड़ी उत्कृष्ट अंतर्मुहूर्त जघन्य उत्कृष्ट तीन हजार वर्ष। मोहनीय कर्म के सत्तर कोड़ा कोड़ी अंतर्मुहूर्त, इसका उत्कृष्ट अबाधा काल जो है सात हजार वर्ष है और जघन्य उदीर्णा की अपेक्षा से एक आवली का समय है। और वेदनीय तीस कोड़ा कोड़ी, इसका जघन्य बारह मुहूर्त और उत्कृष्ट अबाधा काल तीन हजार वर्ष। नाम और गोत्र बीस बीस कोड़ा कोड़ी आठ आठ मुहूर्त का जघन्य और दो हजार वर्ष का इनका अबाधा काल। और ऐसे ही आयु कर्म का बीस कोड़ा, गोत्र आयु कर्म का तैतीस सागरोपम मात्र और अंतर्मुहूर्त जघन्य और उत्कृष्ट जो है एक कोटि पूर्व तीन आवली का इसका अबाधा काल है और आवली और असंख्य समय। इसके स्वामी कौन है? आठ कर्मों के संगी पंचेंद्रिय पर्याप्तक मिथ्या दृष्टि उत्कृष्ट देव आयु को सकल संयमी ही बांध सकता है। आयु बिना शेष सात कर्म क्षपक श्रेणी में आयु मिथ्या दृष्टि मनुष्यवती शेष जीवों का उत्कृष्ट कर्म स्थिति बंद एकेंद्रिय बेन्द्रिय तेंद्रिय का इस प्रकार है। मोहनीय शेष जीवों का उत्कृष्ट कर्म स्थिति बंद एक सागर तीन बटा सात दो बटा सात।